खेले दोस्तों जैसीरी राम होंबती बिलोग में आपका स्वागत दोस्तों आज बनाएंगे मक्का का आटा और भतुआ इनकी बनाएंगे प्राठे दोस्तों मैंने ले लिए मक्के का आटा और इसमें डालेंगे कसूरी मेथी अब डालेंगे लाल मिर्ची दोस्तों मैंने हाथ से करी थी अब डाल लेते हैं नमक और इसमें डाल लेंगे बतुए का ये बतुआ जो मैंने काटी दोस्तों में दोस्तों में अब ले लिए गरम पानी गिलासे में गरम पानी ले लिए मने कर सकती notably कि येजिए ऑम कर ले लेंगे में पानी ले खरम इना दोस्तों मने काटी ओूस पज़ा हमगे लेगसे लेयल कि एया दोस्तों हमारे मक्के का आठा गुंद चुका आप बनाएंगे इसके पराठे कारना आपके कारना कार चुका चुका पराँ चुका कि लोची चुका कि era ही पराँ कारना कारेम है नालुख चुका कर भ़के का भराँ कि rency लोगयू पराँ कि खुझेत भराँ दोस्तों मेने डालती तॉब दे झाल झाल प्यक्त दोस्ता मेरे दादी उना लिये आज मक्के के परांते मक्के के आते के परांते और लाइक करों सम्क्राइश करों जब तक्रिवाइब दोस्ता मारे मक्के के परांते सिग्गे अब निकाल लेते हैं अब निकाल लेते हैं अब लेते हैं अब लगा लेते हैं पिन पूरी मखन पराठे के पर अब अब लगा लेते हैं पूरी मखन पराठे के पर अब लगा लेते हैं पराठे दोस्तों निकाल लेते हैं पराठे मेरे दोस्तों मैंने सारे पराठे बना ली सिरब एक यह पे हैं जो यह और दोस्तों आपको पिला कम नजर आ रहे हो गां इसके इंदर क्योंकि मैंने बतुआ ज्यादा डाली ती मक्के के इंदर आटे के इंदर दोस्तों हमने हल्दी भी नहीं डाली इसके इंदर खाली बतुआ मिर्ची अन्नमकी डालेते और इसलिए हमारे पीला नजर नहीं आ रहे हैं ताकि बतुआ इसके इंदर ज्यादा दोस्तों पाड़ लेते यह वाला पराठा भी दोस्तों इस पर डाल लेते मक्षन दोस्तों हमारे मक्षे के आठे के बत्वे वाले पराठे तयार है दोस्तों और दोस्तों साथ में हरी मिर्चे और आम का चार है दही है और प्याज है दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और दोस्तों चैनल पर नए हो तो सस्क्राइब जरूर कीजिए दोस्तों मिलते ऐसी नई रेसिपी के साथ जब तक के लिए दोस्तों बाएबाए